तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आपका मिस्टर बास। तो मैं आ चुका हूं एक न्यू वीडियो के साथ। इस वीडियोस में हम आपको Collar blouse की कटिंग और उसकी स्टिचिंग करके दिखाने वाले हैं गाइस। तो आप सेम जैसे मैं बनाऊंगा सेम आप उसी तरह से कटिंग भी और स्टिचिंग भी इजीली कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो गाइस चलते हैं वीडियोस की तरफ, वीडियोस एंड तक देखिए और कुछ सीखिए।
तो ओके गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हाइट के निशान के बाद हमें डेढ़ इंच का ऊपर एक्स्ट्रा करना है। तो आप देख सकते हैं ये जो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा होता है ये कॉलर के लिए, स्पेशली कॉलर के लिए होता है। आप नॉर्मल ब्लाउज़ में ये नहीं लगाइए, ये कॉलर में ही सिर्फ आता है, ठीक है। तो आपका जो मेज़रमेंट है आप उस हिसाब से मार्किंग कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा डाउन करना है, ठीक है। कट करेंगे आप। और आप याद रखिए Collar blouse जो होता है वो स्ट्रेट कटिंग होता है, इस तरह से क्रॉस, बिल्कुल वो जो प्लेन ब्लाउज़ होते हैं क्रॉस कटिंग वाले विदाउट कॉलर वो क्रॉस कट होते हैं, और जो Collar blouse है वो स्ट्रेट कट होता है, आप देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। ये देखिए नहीं इस तरह से कट होगा, ठीक है। फ्रंट जो आप कट करेंगे वो दो, जो दो इंच एक्स्ट्रा कट करा है उसको ऊपर निकाल देना है, फिर उसके बाद में नीचे से मेजर करेंगे, ठीक है। ये डीप करेंगे, ये देखिए ये इस तरह से कर लेना है, ठीक है। ये निशान हो गया कॉलर का, ये डॉट्स का हो गया, ये सेंटर डॉट्स हो गई इस तरह से, ठीक है। ये देखिए ये वेस्ट हो गई। अब स्लीव्स कट करते हैं इस तरह से, ठीक है। अब मैं आपको स्टिचिंग दिखाऊंगा, ठीक है। पूरा इजी ट्यूटोरियल्स है। तो पहले तो बेल्ट आप स्टिच करेंगे, जो मैं नॉर्मली आपको हर वीडियोस में बताता हूँ। बस आप हमेशा ध्यान रखें कि मैं जो बताता हूँ वो अपोजिट बताता हूँ, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। तो अब बैक बनाएंगे। इसमें मैंने बैक में एक नेक कट करा हुआ है। ज़्यादातर कॉल Collar blouse में नेक में कुछ भी नहीं होता है, प्लेन होता है, पीछे पूरा बंद होता है हाई नेक के जैसा। पर मैंने इसमें नेक कट करा है थ्री पॉइंट डायमंड शेप में इस तरीके का, ठीक है। इसको पक्का करने के बाद इसमें पाइपिंग लगाएंगे इस तरह से, ये देखिए।
ठीक है, इसमें पाइपिंग जो लगेगी बहुत आसान तरीके से लगेगी, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं इस तरीके का कुछ तैयार हुआ ये। तो अब ये फ्रंट है, इसको भी पूरा पक्का कर लेंगे, साइड में स्टिचिंग लगा लेंगे किनारे में। अब ये बेल्ट है जिसको योक बोलते हैं हम, ठीक है, इस तरह से कर लेना है। ये दो इंच कॉलर है, कॉलर का दो इंच छोड़ के आपको पट्टी लगा लेनी, हेमिंग की पट्टी जिस पे तुरपाई होगी। ठीक है, इधर भी सेम आपको वैसा ही करना है। ये हो गया। ठीक है, अब इसको इस तरह से कर लेना है, पक्का कर लेंगे। आप शोल्डर ज्वाइंट कर लेना है आपको, जैसे नॉर्मल ब्लाउज़ में करते हैं। ठीक है, तो कॉलर कट करने से पहले हमें कॉलर को नापना है, इस तरह से नाप लेंगे और फिर जितना कॉलर है इस तरह से कट कर लेंगे। थोड़ा सा ऊपर करना है इस तरह से। ओके, बहुत इजी है, इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। आप ट्राई करेंगे तो आप ज़रूर कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा राउंड करेंगे आप। ओके, ये ये देखिए, ठीक है। अब कॉलर मैं आपको लगा के दिखा रहा हूँ। ठीक है, इस तरह से आपको बीच में नाप ज़रूर लीजिएगा कि बड़ा तो नहीं हो रहा है कॉलर, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी फिर जब अगर बड़ा हो गया तो। इस तरह से कर लेना है। ठीक है, ये देखिए, तो मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखा रहा हूँ। ओके, तो ये देख सकते हैं आप कितनी इजी तरीके से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और ब्लाउज़ बन के तैयार हो गया। तो ये इसका बैक लुक है। ये पहनने पे कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगेगा, अभी तो इस तरीके से है तो दिख नहीं रहा है सही, पर पहनने पे ज़्यादा अच्छा लगेगा। ओके गाइज़,
तो ओके गाइज, जैसे कि आपने देखा मैंने उस Collar blouse की पहले कटिंग करी और उसके बाद उसकी स्टिचिंग करी, तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। सेम इसी तरह से आप भी अगर आपको थोड़ी बहुत भी कटिंग आती है तो आप सेम इसी तरह से अपने घर पे उसकी कटिंग करके उसकी स्टिचिंग करके रेडी कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो गाइज़ ये वीडियोज़ आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियोज़ अच्छा लगा तो वीडियोज़ को लाइक करिएगा, मेरे चैनल sak creations को सब्सक्राइब करिएगा। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखें। Thank you so much, bye.